om shanti. आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाबा की झोपड़ी, जहाँ पर आप सभी लोग बैठ करके बाबा को लेटर लिख सकते हो, बाबा से बातें कर सकते हो, रूह रिहान कर सकते हो और अपने मन की बातें बता सकते हो। तो शिवबाबा ने बताया हुआ है कि आप जब भी आपको रूह रिहान करनी है, मन की बातें करनी है तो पहुंच जाओ कुटिया में। तो ये है बाबा की कुटिया और ये एक टेक में ही मैं आपको सब कुछ बताते जाऊंगा। एक ही वीडियो में आपको चारों धाम की यात्रा करने मिलेगी। तो अब बढ़ते हैं बाबा के कमरे की तरफ, जिसके बारे में शिवबाबा ने बताया हुआ है कि जहां ब्रह्मा ने रात दिन तपस्या की, दो बजे उठकर या उससे ज़्यादा टाइम, या तो वो तो ब्रह्मा बाबा जाने कि उन्होंने कितनी तपस्या की है, लेकिन उस स्थान पर पहुंच जाओ मन और बुद्धि से, अगर बाप समान पावरफुल शक्तिशाली बनना है तो। तो आप क्या करोगे, यहाँ जहाँ से मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, ये आगे का गेट है और जो पीछे का गेट है वो पहले कमरा नहीं था, अभी दोनों कमरे तोड़कर एक बना दिया है। तो ध्यान रहे, बाबा के बिल्कुल खटिया के आसपास ही, इस कमरे के गेट के आसपास ही आपको बैठना है जब भी ज़्यादा योग करें। तो यहाँ पर पहुँच जाओ, आपको बाप समान स्थिति बनानी है तो पावरफुल स्थिति बनानी है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ शान्ति स्तम्भ की तरफ। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, यहाँ mama का कमरा भी है जो कभी किसी वीडियो में बताया नहीं जाता। आप देखो, ये जहाँ शिवबाबा याद है, यहाँ एसी लगा हुआ है, ये मम्मा का कमरा है। मम्मा बाबा का कमरा आसपास ही है। ये कमरा कभी नहीं बताया जाता, ना दिखाया जाता है। आप इस कमरे के आसपास खड़े होकर भी योग कर सकते हो मम्मा की एक मानसिक और एक पावरफुल स्थिति लेने के लिए। शान्ति स्तम्भ तो आप देख ही सकते हो। और यहाँ पर नुमा शाम का योग साढ़े छः बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक, ये सबसे पावरफुल योग होता है। अगर आप shanti van गए हो या फिर ज्ञान सरोवर आए हो और आपके पास टाइम है तो प्लीज़ एक घंटा यहाँ पर योग करो और उसका अनुभव कर सकते हैं आप। तो आपको एक पावरफुल स्थिति बनाने के लिए मिलेगी। और ये ब्रह्मा बाबा की समाधि है, ये अंतिम यात्रा का एक अंतिम क्षण है, यानी यहाँ से ब्रह्मा बाबा फरिश्ता स्वरूप बनकर उड़ गए। तो उस तरह की स्थिति बनाने के लिए यहाँ पर यादगार बनाया गया। तो आप यहाँ पर आओ और योग करो। अब चलते हैं उस तरफ जहाँ बाबा ने, शिवबाबा ने ढेर सारी मुरलियाँ चलाई हैं ब्रह्मा बाबा के तन में बैठ करके।
ये है वो स्थान जिसको कहा जाता है हिस्ट्री हाॅल। ये हिस्ट्री हाॅल यहाँ पर पूरे यज्ञ की जर्नी आपको पता लगेगी, कौन से सन में क्या हुआ, वो आप पिक्चरों के द्वारा देख सकते हो, क्योंकि उस टाइम पर इतनी फैसिलिटी नहीं थी, लेकिन फिर भी भाई बहनों ने कुछ चीज़ों को अरेंज किया है जो ब्राह्मण परिवार में नए लोग आते हैं उनके लिए कि भाई 1962 में क्या हालात थे, तो वो सारी चित्रों द्वारा आप यहाँ समझ सकते हो। कुछ कुछ चीज़ें मैंने भी अरेंज की है आपके लिए वीडियो में, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप प्लीज़ देख सकते हो, अगर आपको नहीं अच्छा लग रहा है तो आप इसको थोड़ा आगे भी कर सकते हो। दूसरी बात दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो, ताकि उससे मेरी सपोर्ट होएगी, मेरा चैनल जल्दी ग्रोथ होएगा और मैं ज़्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊंगा। इसके बाद और कहाँ जाना है, shanti van हो गया, ज्ञान सरोवर हो गया, या फिर और ट्रैवलिंग वीडियोस। अगर आपको इस तरह के वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और शेयर भी करना। तो ये यज्ञ की हिस्ट्री है जहाँ पर जब पाकिस्तान से आए थे एक स्टीमर में, इस तरह के आपको सब कुछ यहाँ पहले नहीं था, अभी कर दिया गया है, तो एक गाइड की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। अगर आप एक एक चित्र को अच्छी तरह से पढ़ोगे तो उस पर सब कुछ डिटेल में लिखा हुआ है, दादी जानकी छोटे में कैसे थे या कौन कैसा था, वो सब कुछ इसमें डिटेल में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर अब बाबा बोलता है कि यहाँ पर आने का मन बुद्धि से, ये हिस्ट्री हाॅल में क्यों बोला इसको, क्योंकि यहाँ पर ही मुरलियाँ चलती थी। ब्रह्मा बाबा, शिव बाबा और मम्मा यहाँ बैठकर योग कराते थे बच्चों को। जब भी सभी भाई बहनें बच्चे थे और जो बड़े भी थे सब थे, तो सब यहाँ पर ही योग किया करते थे। और शिव बाबा के डायरेक्ट महावाक्य इस स्थान पर उनके वाइब्रेशन वो सब हैं। तो व्यर्थ से मुक्त होने के लिए क्या होता है, कुछ positive खुराक चाहिए होती है या तो कुछ positive इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, तो वो इंफॉर्मेशन के वाइब्रेशंस यहाँ पर आप फील कर सकते हो, बैठ सकते हो शांति से, और आपको विद इन फाइव टेन सेकेंड में नींद आ जाएगी। तो ये प्रूफ है कि यहाँ पर भगवान की वो वाइब्रेशंस आज भी उसी तरह से फील की जा सकती है। ये सब जो आप देख रहे हो ये ब्रह्मा बाबा की गीता है जो वो भक्ति मार्ग में अपने साथ रखते थे। फिर धीरे धीरे चेंजेस आए, उनके पुराने सामान रखे हुए हैं, उनकी चप्पलें रखी हुई हैं, या फिर उनके कुछ बची हुई चीज़ें रखी है, जैसे ऊपर चप्पल रखी है। तो ब्रह्मा बाबा की कुछ चीज़ों को संभाल के रखा गया है, जैसे वो बाबा के रूम में देखोगे तो खटिया है, वो संभाल के रखी गई है। तो ऐसी सारी चीज़ों को वैसे का वैसे ही संजो करके रखा गया है ताकि यज्ञ में आने वाले भाई बहनें देख सकें। दूसरी बात, यहाँ पर जो आप अभी तो भाई बहनें गाइड कर रहे हैं, मैं आपको दिखाऊंगा जो आप देख रहे हो त्रिमूर्ति का चित्र, इस तरफ ब्रह्मा बाबा बैठते थे यहाँ, ठीक है जी, इस तरफ ब्रह्मा बाबा बैठते थे। और यहाँ से बाहर का मतलब ये हिस्ट्री हाॅल के चारों तरफ ना आने जाने की ऐसी प्रबंध, ऐसी सुविधाएं, बाबा का दिमाग क्या रहा होगा ब्रह्मा बाबा का, या शिव बाबा ने क्या डायरेक्शन दिए होंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हो डायरेक्टली सामने है ब्रह्मा बाबा का कमरा। यहाँ से pandav Bhavan में एंट्री करने का मेन गेट, उसके सामने रेड कलर में जो आप देख रहे हैं वो रिसेप्शन है। और यहाँ पर बहुत ही खुला, एकदम खुला खुला माहौल में सब कुछ बनाया गया है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, जो अंत में आप देखोगे संदली, वहाँ पर ब्रह्मा बाबा बैठते थे। यहाँ पर जहाँ पर ये भाई खड़े हैं, ये संदली पर ब्रह्मा बाबा बैठते थे, वो संदली पर मम्मा बैठ करके योग कराते थे। om shanti, om shanti, om shanti.